तुमीर है जब चावर, चंदन, भीट पतर, तीनों चीज़, तुमीर हलकी हलकी आवाई है, क्यामरा गेरोष हुजाओ, वोज जंकरव अगवाने की जैए तो दोस्तो नमस्कार, मैं डेविट गवालियर, आपका फिरसे स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो में, वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि आज मैं मौज़ून दोस्तो पहाड़ गड़ में, जैसे कि आप पीछे आप कुपसूरत नजारा देख रहे हैं, यहाँ पे काफी ज़दा हर्याली है और काफी उच्छे बड़े पहाड़गी हैं, तो आज हमारा काफिला मेरे सारे दोस्त, जो मेरी टीम है डिविट गवालियर कि हम लोग जा रहे हैं इश्वरा महादेव, क्योंकि हमेशा जै कहते हैं रहस में, रहस में इश्वरा महादेव का नाम पहले आता है, तो इश्वरा महादेव को लेके काफी सारी ऐसी बाते हैं, जो रहस से जुड़ी हैं, तो रहस की खोशवम नहीं कर पाएंगे, पर आज की वीडियो में आपको इश्वरा महादेव मंदिर के दर्शन जरू कराएंगे, तो पालिगड़ से पहालगड़ आने का जो दूरी है लगबग 90 किलोमीटर है तो इस वक्त में पहालगड़ दे मौजूद हूं सुबह की आत्रह हमारे कैसी सुरू हुई उसके विश्य में आप जानिये अब भी मौरेना से लगबग 5-10 किलोमीटर और पहले हैं और इस जगे जो ठंड है ना क्या ही बताएं बहुत ही चादा सड़ी है तो थोड़ी देर के लिए रुके हैं रोट किनारे साइट में गाड़ी लगाई है तो यहां पर थोड़ा रेस्ट करने के लिए हम रुके अप अपने महता भाई के साथ गवालियर से निकले तो हम लोग सुवेच 6 वजे क्योंकि निकलते वक्ते जो हालत थी ना वहालत खराब कर देने वाली थी और एक भाईया और गए हैं वो आ रहे हैं यह हैं इनके साथ आगे बढ़ते हैं लोग मस्कार दोस्तों मेरा नाम है पंक साथ जुड़े हैं यहां के स्थानी निवासी हैं और यही हमको लेचलने इश्वरा महादेद तो कुछ जानकर यहन से भी जुटाएंगे कुछ महां जाके भी और पहले तो इनके बारे में जानते हैं आप बताईए नमस्कार मैं हूं नीतिस बरद्वाज पाडगर से उत् इतने सारे लोग जुड़ चुके हैं आज इन दो भाईयों से आपको मिलवा ही चुका हूं यह हमारे महताब भाई हमेशा की तरह है तो बस जुड़े रहे हैं और आगे के सफर को यहां जो शुरू करते हैं हमारी टीम ने यहां से सफर सुरू किया और इश्वरा महादेग पहुचना इतना असान नहीं था दोस्तों इश्वरा महादेग मंदेर फाइनली पहुच गए दोस्तों अभी सफर लगवग हमारा आदा हो चुका है पर इसके बाद भी हमें अभी तीन किलो मीटर और सफर करना है यह रोड कुछ इस तरह की थी मतलब भूती ज़्यादा खतरनाग रोड बोल सकते हैं इसको बारिश में यहाँ पर आना काफी दर्दनाग हो सकता है गलों के रास्ते सफर करतो है फाइनली हम लोग पहुंच गए थे इश्वरा महादे मंदिर आखिरकार हम लोग पहुंच गए हैं दोस्तों और काफी खटिन वारा यह रास्ता था और एक चीज़ और बता दूब अगर मंदिर परिसर के किनारे पर पहुंचते हैं तो पहुंच को दरशन करा रहे हैं पहुं आप दिक सकते हैं और पील पत्र पेड़ है वह जो एक पेड़ है उसी में यह सारे 21 मुखी तक बिलपत्र आते हैं एक ही पेड़ के अंदर 20 मुखी तक के बिलपत्र आपको मिल जाएंगे इस ताइप से रहता है यह तेरा मुखी बील पत्र है। यह आपने एक पत्ती तोड़के इसमें लगा रखी है। यह सब जानकार याली भयाने जुद्धी हैं और वही बेल पत्र यहां की पूजा में भी इस्तमाल होता है। जब हम मंदिर परिसर के अंदर बढ़ रहे थे तब हमें एक अलगी शांति का अनुभव मिला। और पताया जाता है कि सुवे के वक्त यहां पे एक अधरशिश शक्ति आके पूजा कर जाती है। पहाडों से टपकता हुए जल महां मौजूद शिबलिंग का लगाता रभी शेख कर रहा था। जिस मंदिर के में विशेश बात कर रहा था आप लोग से रहसले मंदिया। यहां मौजूद है वो शिबलिंग दोस्तों और यह एक दव पहार है और पहार के मेंचे गुपान उम्हा पना हुआ है। और बताया जाता है कि यहां पर सुबह के बातरी में सुबह होने से पहले। विश अधरश्य शक्ति जो आके पूजा कर जाती है। और यहां हर सौंबार को आपको देखने को मिलेंगी काफी सारे बेल पत्र और पूजा समागरी में इस्तमाल होने वाले वो सारी चीज़े आपको यहां पर मौजूद लिलती हैं तो आज तक इस रहस को कोई भी नहीं सुल जा पाया बताया जाता है कि यहां पर काफी सारे मीडिया कर्मी भी आये थे इस जगे सब जगे उन लोगों ने अपने कैमरे लगाये थे तो जिस वक्त पूजा का समय हुआ उस वक्त सारे कैमरे गिर गए और पूजा हो गई तो ऐसी काफी सारी माननेता हैं काफी लोगों ने यहांपे पोच करने की कोशिश करी है पर इस रहसे को आज तक कोई ने सुल जा पाया और यह रहसे आज भी रहसी है और काफी ऐसी माननेता भी हैं यहांगे कुछ लोगों से हम लोगों ने जान करी जोटा ही हैं वो लोग भी हमें बताते हैं कि एक जमाने में पूजा के समय यहां की किसी व्यक्ति ने उस समय पर शिवलिंग पर हाथ रख दिया था जब पूजा होने वाली होती है पर कहते हैं कि आंधी चली और हाथ हड़ गया और तुम यह हो गई तैसे काफी सारे रहस से चोड़े हैं इस विशे को लेकर और यहां के कुछ लोगों समबाद करने ही पुशिश करें और भी जान करें जो होंगी यहां की वो भी आपको जुबाएगी निखाएगे मुख्य शिवलिंग इस गुफा के अंदर मौजूद है जहां पेक अद्रिशी शक्ति आती है और रुज सुबह आकर फूजा कर जाती है और यह गुफा के अंदर मौजूद है चट्टानों से टपकता हुआ जल हमेशा यहां भी शेक करता रहता है वहाँ मौजूद एक कुंड और कहा जाता है इस कुंड के पानी के सेवन भर से ही पेट के रोग दूर हो जाते हैं यहां पर एक शिवलिंग मौजूद है यह गुफा के अंदर है और एक थोड़ा सा भार की तरफ की है इसको भी मैं आपको दिखाता हूँ यह काफी बड़ी चट्टान है इसको आप देख सकते हैं और जो यहां पर पानी भेरा है यह कुद्रती जर्णा है इसकी उपर आप जाएंगे तो महां कहीं भी आपको पानी के ऐसा इस्तरोत नजर नहीं आएगा कि पानी आता से रहा है पर जब आप इस चट्टान के है जो आप भार से देख सकते हैं और अंदर भी और भी क्या यहां पर खास चीज़े हैं उन सब चीजों को आपको दिखा तो यहां की कुछ जानकारी यहां जो इस वीडियो को देख रहे हैं और लोगली जुटाना चाहते हैं तो कुछ बताएंगे यहां के बारे में आप बाइया इस इश्रा माधित है अंदरवार जी को खम है ना इन पर ओटक मेटक चावर चंदन भीर पत्र तीनों समकरी चड़ जाती है और जीब पता नहीं चलता है कोन कर रहा है यह पता है काफी लोगों ने इस चीजों में पड़ताल करी है पर आज तक इस विशे में नही मेडिया वाले भी आये यहां पर वह जब जहां कुछ भी नहीं था से मेडिया वाले आए स्याम के टेम विन ने बोला बावा जी पूया कौन करता है तो मैं बोलो भी यह कोई मोर तो कोई पता नहीं है तो कई तुम कितने दिनों से हो जाम मुझे मिन कई यह सी 10-11 साल जगह बाव ईसका हो जालग मों चाहिंक। मैं नहीं रोटी अब्स सध edits बनाता हूं वह लगा का यह औक नब इसकाने बैठ पाओं लोगा उसामध बोलों सबसमें कुछ होगा। जी काम मैंने नहीं करो बेटा तुम बेट जाओ तुम पकड़ो सुवीर है जब चावर चंदन बीट पतर तीनों चीज चड़ा हूं आपने मीडिया वाले से बोला है अच्छा तो कई बावाद सपाई कर तो यह से पूल माला से क्या है वो पूरा दुख जाता है तो कई सपा मैंना इसी आसरा तो मैं राध दिन हो जाते सामना में बेटा जा पर कौन बैटा है इस तुम है आँसा करो चाह बनाओ चाह ब यह परसादी पाँ जो मेरी vacuum है तो आपसे क्या तो औठीग ह 일 फिर्शाए माहा बना इस चाह पी बिन्ने हमने वहां क्यामरा लगाने की coalition यह उस और चाह माय पीज़ जब तक बजगा संजा के साथ गुपा के अंदर इंदी रोग जाता है तो बिन्हें वो गुपा के अंदर भी फोक्षवारी लाइट हो जाना नो दोनों दद्द दें डरके नहीं एक दम सपाई कर दें सपाई करके हम रही आरती पूजा करके मैं बोला अ सब्सक्राओं में मतलब ना तो सब्सक्राइब देखेंगे अब अब जी जाने और आप जाने तो ठीक है एक चेटाई से लेगा उपच्छ उत्राप सिमंट वाले पहां जाक अब यह से बैट गए बैटे गए रात के बारा एक बजे के टेम पर इस गुपा के अंदर से खाई अब भी जुद लाट में मुझ दीख रहा हूं लेकर मैं बोला को नहीं क्याये बाब तुम्हें नहीं दीक रहा मिनके नहीं मुझे को नहीं है बताईए बाब जी तो भी अगर सांप जातो तो हमें खा जाता है मैंने कोई नहीं कहाएगा चलीगे बाप मुच यह उस मांटर लगे रहा क्यामरा तुम भी बरावर लग रहा है जहां भी आट जाएगा जी तो भी चुए कम सापन कर आता तो तो आप खा जाता आप तुम तो आदेश देवाम उपर वारी च्छत पर जाते हैं भाईया कम तुम चट पर गया तो में का पत चले हो सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो मैं समझ गवाब गला नहीं है तो मैंने भाईया तो आप नहीं मान रहे तो जाओ पहुंचो ऊपर क्यामरा बरावर लगी रही और जो पूजा को समय होता है तिनके वह चार के बीच में इतनी में हलकी हलकी आवाई है एक दूदू बरसा की पानी की आई पानी की एक साथ को कैमरा गेर गाओ कैमरा गेरो सुवांब याशी दूर्वीन सी में देख कैनी दोड़ते चले आए आगा जोली जंडा जनता है के बने कैमरा ख़़व परो कैमरा ख़़व परो के अवह देख ओ तो बाप संक्रभवन पुछ नहीं एकदम साफ अब नोग देख टिक टिक लगा देख रहा है अपनों आख को पल में टखते इतनी वेर एक सेकंड में दोई केमरान की लाट बंद होगा है केमरान की लाट भाई बंद होगा उजरी सुचाबर चन्दन बिलपत्त की नुचीच पूजा हो गई पूजा हो जंकरव अगवान ने की जैस लोगों का मानना ये भी है कि यहाँ पर रात के वक्त पूजा करने बिवीशन आते हैं और बोला जाता है कि यह जगे उनकी तपो भूमी गुआ करती थी यहां के बारे में बताया जाता है कि जो रावड के भाई थे छोटे बिवीशन उनकी भी तपो भूमी बोला जाता है इस जगे को यहाँ पर सिभजी का अपसे बगेरा वो करने आते हैं इसा बोला जाता है लोग मानते हैं लोग मानते हैं कि बिवीशन की यह तपो भूमी ह यहां पर आज भी जो बीवी सड़ है चरजीवी मोह में है जो आर्ट चरजीवी है उनमें से एक है तो यहां पर पूजा करने ही आती है जसा की शुरूवर में आपको बता दूँ पीछे आप एक मंगर नुमा देख रहे हैं यहां पर एक संत की मूर्ती है और उसके विशय में जानकर यह भाईया से लेंगे अपन कुछ बताई रही कब से स्थावित है और कैसे कहानी है यह तो करीबन अभी 10-12 वर्स हुए है इस जाना निए यह भूला जाता है और करीवन 4 लाक साल पराना त्रेता काल का दूँ पुरातत वेवाग के दाधा बताया घया था कारीवन 4 लाक साल पुराना है यह आपर आए यह था इन पर आए हम पानी गिर रहा है जिससे शिव जी का यहां पर एक कुंड के इस चल के विशे में भी खा जाता है यह काफी जादा पवित्र है अगर आप लोगों के घर में शिव मंदिर हो तो यहां से लेजा कि काफी लोग अपने घर के शिव जी का जलवी शेक भी करते हैं ऐसी कुछ मानन जाता इस जरू को और किसी को आज तक नहीं पता है कि यह पानी कहा से आ रहा इस पहाड के अंदर उपर भी आप जाएंगे तो ओपर कहीं आपको पहाड पर पानी नजर नहीं आएगा यही कुछ यहां के श्यमतकार हैं जो आपने को यहां पर आके देखने को मिले हैं तो सब्सक्राइब करते हैं यह आपकी यात्रा को काफी मतलब आनन में बना देंगे क्योंकि कहीं भी आप जाते हैं विशेश्टोर पर जानकारियां नहीं होती है तो जानकारियों के साथ इन खुपसर जगों का नजारे का आनन लेने के लिए और आना-जाना जो कुछ भी रह सब्सक्राइं के सकते हैं यह बहुत जानकार चली चलते हैं और आज के सब्सक्राइब के लिए और नबीडियों में तगली इसाज़त दीजीये जैहिंज बारत झाल झाल